देखे दुर्भाग्य है कि संबलपुर की घटना पूरे उरिशा और भारत को हिला देने वाली घटना है, डड़ा देने वाली घटना है अब मैं पूछना चाहता हूँ यहां की सरकार से, यहां के मुशल्मानों से, यहां की सरकार तुष्टी करन कर रही है, दंगाईयों को बचा रही है क्या 75 साल में कभी उरिशा के लोगों ने किसी तजिया पर कोई पत्थल फेका हो हिंदूओं के द्वारा अगर हिंदूओं ने उरिशा के हिंदूओं ने संबलपूर हो या उरिशा के भद्रक हो या अनजिला हो जब हिंदूओं ने कभी पत्थल नहीं फेकाता जिया पर क्योंकि हम तो बसुधाइब को टुम्ब कम कहते हैं आखिर हम हनुमान जेनती कहा मनाएंगे क्या उरिशा का हिंदू, संबलपूर का हिंदू, भद्रक का हिंदू बंगला देश जाएगा की पाकिस्तान जाएगा की कावा जाएगा हमारे पुर्वजों ने ये सही है 75 साल पहले देश का बटवारा हिंदू और मुशलमान के आधार पे हुआ अगर उरिशा के मुशलमानों को अगर पाकिस्तान भेज़ दिया गया होता तो आज हमें हनुमान जैनती के लिए पत्थल नहीं खाना पड़ता और यहां की सरकार बोट के लिए तुष्टिकरन की राजनित नहीं करती और हमें संडक्षन देने के बजाए उल्टे हमें पर हमारे उपर ही भौक रही है तो फिर सर क्यों है हिंदो राश्र में हिंदों को रहने का अधिकार है वही मैं देश से और यहां की सरकार से टुक्रे टुक्रे गैंग से और मुशल्मानों से पूछना चाहता हूं कि हमें कब तक दबाना चाहते हो हमने तो कभी पत्थल नहीं फेका तुमारे तजिया पर हमारे हन्वान जहनती की शुभा यात्रा पर क्यों अगर ये घटना होगी आने वाले दिन में हिंदों भी इसके खिलाप उठेंगे कर दो